Hello friends, welcome to my channel study with Shilpi. Friends, हम लोग UGC NET exam geography, TGT, PGT geography and all upcoming geography exams की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज हम geography में पढ़ेंगे भारत का नामकरण एवं इसके अन्य नाम, कि भारत का भारत नाम कैसे पड़ा और इसके और कौन-कौन से नाम हैं और वो नाम भी कैसे पड़े, हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, जो कि हमारे एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, भारत का नामकरण एवं इसके अन्य नाम। सबसे पहला पॉइंट है, इसका प्राचीन नाम आर्यावर्त था। आपको याद रखना है कि भारत का प्राचीन नाम आर्यावर्त था। नेक्स्ट पॉइंट है, राजा भरत के नाम पर इसका नाम भारतवर्ष पड़ा। यह भी एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि भारत का भारतवर्ष नाम कैसे पड़ा। तो आपको याद रखना है कि भारत का भारतवर्ष नाम राजा भरत के नाम पर पड़ा था। नेक्स्ट पॉइंट है, वैदिक आर्यों का निवास स्थान सिंधु घाटी में था। यह भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि वैदिक आर्यों का निवास स्थान कहाँ था। तो अब आप याद रखेंगे कि वैदिक आर्यों का निवास स्थान सिंधु घाटी में था। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है, और यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट भी है फ्रेंड्स, क्योंकि इससे कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। पर्सिया आधुनिक ईरान, पर्सिया जिसे अब हम ईरान कहते हैं, के लोगों ने सबसे पहले सिंधु घाटी से भारत में प्रवेश किया। ये लोग सा का उच्चारण हा की तरह करते थे तथा ये सिंधु नदी को हिंदू नदी कहते थे। इसी आधार पर इस देश को हिंदुस्तान नाम दिया। ये लोग सिंधु का बदला रूप हिंदू यहाँ के निवासियों के लिए भी प्रयोग करते थे। फ्रेंड्स, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि भारत का हिंदुस्तान नाम कैसे पड़ा। तो अब आपको याद रखना है कि पर्सिया, जो कि अब ईरान के नाम से जाना जाता है, कि लोगों ने सबसे पहले सिंधु घाटी से भारत में प्रवेश किया था। और ये लोग क्या करते थे, ये लोग सा का उच्चारण हा की तरह करते थे और इसी कारण इन्होंने सिंधु नदी, जो कि कहाँ बहती है, जम्मू कश्मीर में बहती है, इस नदी को इन्होंने हिंदू नदी कहा और इसी आधार पर इन्होंने इस देश का नाम हिंदुस्तान रख दिया, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और इन्होंने सिंधु का बदला रूप यानी हिंदू यहाँ के निवासियों के लिए भी प्रयोग किया था। ठीक है फ्रेंड्स, आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि हिंदू यहाँ के निवासियों के लिए किसने प्रयोग किया था, तो हिंदू भारत के निवासियों के लिए पर्सिया यानी आधुनिक ईरान के लोगों ने प्रयोग किया था। नेक्स्ट पॉइंट है, जैन पौराणिक कथाओं के अनुसार हिंदू और बौद्ध ग्रंथों में भारत हेतु जम्बू द्वीप शब्द का प्रयोग किया गया था। फ्रेंड्स, यह भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछा जा सकता है भारत के लिए जम्बू द्वीप शब्द का प्रयोग कहाँ किया गया था। तो अब आप याद रखेंगे कि हिंदू और बौद्ध ग्रंथों में भारत के लिए जम्बू द्वीप शब्द का प्रयोग किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है भारत के लिए प्रयुक्त इंडिया शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के इंडोस से हुई है। फ्रेंड्स, यह भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो भारत के लिए इंडिया शब्द प्रयुक्त किया जाता है उसकी उत्पत्ति किस भाषा से हुई है और किस शब्द से हुई है। तो अब आप याद रखेंगे कि जो इंडिया शब्द है इसकी उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है और ग्रीक भाषा के इंडोस शब्द से हुई है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है यूनानियों ने सिंधु नदी को इंडस तथा इस देश को इंडिया कहा। इसे अलेक्जेंडर ने अपने विवरण में हिंदू का हा यानी एच को देखकर देश को इंदु नाम से संबोधित किया और बाद में परिवर्तित होकर यह इंडिया हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको यह भी याद रखना है कि इंडिया शब्द की उत्पत्ति यूनानियों के द्वारा हुई थी। यूनानियों ने सिंधु नदी को इंडस तथा इस देश को इंडिया कहा था और इसके अलावा अलेक्जेंडर ने भी अपने विवरण में हिंदू का हाथ देखकर इस देश को इंदु नाम से संबोधित किया था और बाद में यह परिवर्तित होकर इंडिया हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा के शब्दों में संबोधित किया गया है। फ्रेंड्स, ये भी एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा के शब्दों से भारत को संबोधित किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि भारत का कौन सा नाम किस वजह से पड़ा था, क्योंकि फ्रेंड्स प्रीवियस ईयर में इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इसलिए ये हमारे आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो अब आप याद रखेंगे कि आर्यों की वजह से भारत का नाम आर्यावर्त पड़ा था, राजा भरत के नाम पर भारतवर्ष नाम पड़ा था, पर्सिया यानी आधुनिक ईरान ने भारत को हिंदुस्तान नाम दिया था, जैन बौद्ध एवं हिंदू ग्रंथों में भारत के लिए जम्बूद्वीप शब्द का प्रयोग किया गया था और यूनानियों ने भारत को इंडिया नाम से संबोधित किया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था भारत के नामकरण और भारत के अन्य नामों से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.